यूपी में पहले दौर के मतदान में अब कुछ ही घंटे बचे हैं। कल यानी 10 फरवरी को 11 जिलों की अट्ठावन सीटों पर वोट डाले जाएंगे। मतदान की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। पहले दौर की वोटिंग पर तो सभी की नजर रहेगी ही, इसके साथ ही राजनीतिक दलों की नजरें दूसरे दौर के चुनाव प्रचार पर भी लग गई हैं। दूसरे दौर के प्रचार को समाप्त होने में बहत्तर घंटे से कम का वक्त बचा है। ऐसे में हर दल पूरा जोर उन तिरपन सीटों पर लगा रहा है जहां चौदह फरवरी को वोटिंग है। इसके अलावा उत्तराखंड की सभी सत्तर और गोवा की सभी चालीस सीटों पर भी चौदह फरवरी को ही वोट डाले जाएंगे। यूपी में दूसरे दौर के प्रचार में आज मौसम ने खलल डाल दिया। सभी पार्टियों को अपनी कई रैलियों और रोड शो को रद्द करना पड़ गया। Akhilesh Yadav और CM Yogi का रामपुर दौरा खराब मौसम के चलते रद्द कर दिया गया। इसके अलावा एआईएमआईएम चीफ ओवैसी को भी अपना बिजनौर दौरा रद्द करना पड़ा। वहीं कांग्रेस महासचिव Priyanka gandhi आज लखनऊ में थी, जहां उन्होंने कांग्रेस का उन्नत विधान नाम का तीसरा और आखिरी घोषणा पत्र जारी किया। बीजेपी ने उत्तराखंड के लिए अपना संकल्प पत्र जारी किया। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने केदारनाथ में जनसभा की। उन्होंने दावा किया कि मोदी सरकार का सबसे ज्यादा ध्यान युवाओं पर है। एक साल में साठ लाख नौकरियों की व्यवस्था केंद्रीय बजट में की गई है। इस बीच समाजवादी पार्टी ने कांग्रेस के समर्थन का ऐलान किया है। प्रतापगढ़ की रामपुर खास सीट से सपा अब अपना उम्मीदवार नहीं उतारेगी। इस सीट पर कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी की बेटी अनुराधा मिश्रा कांग्रेस की उम्मीद है। इस बीच निगाहें दस फरवरी को यूपी की अट्ठावन सीटों पर होने वाले मतदान पर टिकी हुई हैं। फिजिकली चुनाव प्रचार भले ही समाप्त हो गया हो, लेकिन इन सीटों पर सोशल मीडिया पर अभी भी प्रचार चल रहा है। कल सुबह पहले चरण की सीटों पर सात बजे से शाम छह बजे तक मतदान होगा। मतदान के लिए उत्तर प्रदेश में करीब पचास हजार अर्धसैनिक बलों की तैनाती की गई है। पुलिस ने राज्य के बॉर्डर सील कर दिए हैं और कड़ी निगरानी रखी जा रही है। पहले चरण में जिन जिलों में मतदान होगा वे सभी प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र के हैं। इस चरण में शामली, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा तथा आगरा जिलों में मतदान होगा। पहले चरण के चुनाव में कुल छह सौ तेईस उम्मीदवार मैदान में हैं और इस चरण में दो करोड़ सत्ताईस लाख मतदाता हैं। DB Live ki report.